Supreme court ने पंजाब हुकूमत को रावी अर्बन मंसूबे पर काम जारी रखने की इजाज़त देते हुए Ravi Urban Development मंसूबा कलअदम करार देने का हाई कोर्ट का फ़ैसला मुअत्तल कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट में मामले की समाअत जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में तीन रुकनी बेंच ने की। दौरान समाअत जस्टिस एजाजुल हसन ने केस की तैयारी न करने पर पंजाब हुकूमत की कानूनी टीम की सरज़निश करते हुए पूछा कि हाई कोर्ट के फ़ैसले में क्या गलती है, आप लोगों को ये इल्म ही नहीं कि केस है क्या। एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब ने बताया कि जिस केस में फ़ैसला दिया गया पंजाब हुकूमत उसमें फ़रीक नहीं थी। दरख्वास्तें माहौलियाती एजेंसी की अवामी समाअत के ख़िलाफ़ थीं। जस्टिस एजाजुल हसन ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि मजमूई तौर पर अट्ठारह दरख्वास्तें थीं, एक में फ़रीक न होने से फ़र्क नहीं पड़ता। पंजाब हुकूमत ने अपना मौक़िफ़ हाई कोर्ट में पेश किया था। तकनीकी नुकात में ना जाएँ, ठोस बात करें। रिकॉर्ड के मुताबिक मंसूबे के लिए ज़मीनों का हुसूल भी चैलेंज किया गया था। सूबाई हुकूमत के वुकला अदालत में गलत बयानी ना करें। हाई कोर्ट ने अमरीकी आइन का हवाला दिया है। अमरीकी और पाकिस्तानी हालात और आइन मुख्तलिफ हैं। Ravi Urban Development के वकील ने इस मौके पर बताया कि हाई कोर्ट ने ऑर्डिनेंस के इजरा को तफवीज़ करदा इख्तियार करार दिया है। हाई कोर्ट में दरख्वास्त गुजार हाउसिंग सोसाइटीज़ थीं। अदालत उज़्मा ने इस मौके पर पंजाब हुकूमत को रावी अर्बन मंसूबे पर काम जारी रखने की इजाज़त देते हुए हुक्म दिया है कि जिन ज़मीनों की मालिकान को अदायगी हो चुकी है उन पर काम जारी रखा जा सकता है। जिन ज़मीनों के मालिकान को अदायगी नहीं हुई वहाँ काम नहीं हो सकता। अदालत ने इस मौके पर हुकूमती अपीलों पर फ़रीक़ैन को नोटिस जारी करते हुए करार दिया कि जायज़ा लेंगे कि फ़ैसले के ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपील बनती है या नहीं। अगर इंट्रा कोर्ट अपील बनती हुई तो केस लाहौर हाई कोर्ट भिजवा देंगे। Tauseef Abbasi, online digital TV, Islamabad.